नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। आप सभी का welcome है हमारे चैनल Astro Abhi Chaturvedi में। मैं अभिषेक चौबे आज लेकर आया हूँ सूर्यदेव के राशि परिवर्तन करने से आपके लाइफ में क्या प्रभाव देखने को मिलेगा। हम यहाँ पर ऐसी पांच राशियाँ बता रहे हैं जिनके लिए इनका गोचर में राशि परिवर्तन करना बहुत लाभकारी रहेगा, बहुत सारी खुशियाँ इनको मिलेंगी, बशर्ते इनकी कुंडली में अंतरदशा प्रत्यंतरदशा शुभ ग्रह की चल रही होगी तब। देखो, सूर्यदेव आपके है ना धनु राशि में है। धनु राशि से ये पंद्रह जनवरी को मकर राशि में चले जाएंगे, मतलब अपनी शत्रु ग्रह की राशि में चले जाएंगे, क्योंकि मकर राशि जो है ना वो शनिदेव की है। भले सूर्य के पुत्र ही शनि हैं, लेकिन वो अपने पिता को शत्रु मानते हैं। जाहिर सी बात है इतना अच्छा ही फल भी नहीं दे पाएंगे, लेकिन जो हम पांच राशियां बता रहे हैं और गोचर में ग्रहों की स्थिति का फलादेश करके देखें तो बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। लेकिन याद रख लेना, ये जानकारी हम आपको चंद्र राशि के आधार पर दे रहे हैं। अगर चंद्र राशि नहीं पता तो अब आप अपने सन साइन से चेक कर सकते हो। सन साइन भी नहीं पता अगर आपको, तब आप अपने नाम राशि से देखवा सुन सकते हो। देखो, आप किसी चीज़ में अगर काफ़ी हद तक टूट गए हैं, परेशान हो गए हैं, लव लाइफ में आपको किसी ने बड़े-बड़े सपने दिखाए थे, निभाने का वक्त आया ना तो बहाने बना दिए या फिर छोड़ के जाने लगे। कई लोग होते हैं ना रिलेशन मतलब संबंध बनाने के लिए है ना, फिजिकल होने के लिए झूठ बोलते रहते हैं, बाद में जब आप फिजिकल इन्वॉल्व हुए ज़्यादा उसके बाद छोड़ के चले जाते हैं। तो ऐसा दुख है ना बहुत ज़्यादा भयानक दुख होता है और व्यक्ति इतनी जल्दी भूल नहीं पाता। अगर आपकी तरफ से रियल प्यार होगा ना तो आप उसे अभी भूल नहीं पाओगे, वो स्थिति होती है। आप रो रहे होंगे, आपने काफ़ी लोगों से कोशिश की होगी, किसी ने कितने ही पैसे लिए, किसी ने कितने ही पैसे लिए, लेकिन वो मतलब परेशानी से आप अभी तक नहीं गुजरे हो। लोग हैं ना आपके इमोशन के साथ खेलते हैं भैया, पैसे ले लेते हैं। लोगों को बस पैसे से मतलब होता है, लेकिन वो ये नहीं जानते इसमें दुख कितना होता है। मैं आपके दुख को समझ सकता हूँ, इसका मैं बताऊँ कैसे समझ सकता हूँ, क्योंकि मेरे पास आए दिन आप ही लोग बताते रहते हो, सर हमारे साथ ऐसा हुआ वैसा हुआ, और हम भी आप ही के एज के हैं भैया, हमारी कोई एज ज़्यादा नहीं है, है ना। तो मुझे आपका दर्द बहुत अच्छे से पता है। चलिए अब हम मेन टॉपिक पे चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहली राशि वृषभ राशि है। सूर्यदेव के राशि परिवर्तन करने से आपके लिए यह पूरा महीना, क्योंकि एक महीने तक ये मकर राशि में रहेंगे, बहुत खास और लव लाइफ में हम विशेष बात करें, बहुत खुशियां लेके आ रहा है। आपका पार्टनर आपको बहुत ज़्यादा प्यार देगा, आपको वो छोड़ने की जो सोच भी रहा था या आपकी चिड़चिड़ापन हो रहा था, आप दोनों के बीच में अनबन वाली स्थिति बन रही थी, वो स्थिति नहीं बनेगी अगर कुंडली में दोष नहीं हुआ तो।
साथ ही अगर आप किसी से नो कांटेक्ट में हो और इन राशियों का कोई पार्टनर है तो वो हंड्रेड परसेंट वापसी कर लेगा। जैसे कोई चीट करने वाला व्यक्ति मेष राशि का हो या फिर कोई धनु राशि का रहा हो या कोई मिथुन राशि का रहा हो या कोई कन्या राशि का रहा हो या मीन राशि हो, इन राशियों के एक्स पार्टनर दोबारा से आपकी लाइफ में रिटर्न आएंगे, ठीक है। आप अगर सिंगल हैं तो आपको कोई ना कोई व्यक्ति प्रपोज जरूर करेगा, ठीक है। बात कर लेता हूँ दूसरी राशि, जिस राशि को आप और हम बोलते हैं कर्क राशि। आपको भी बहुत ज़्यादा प्यार, बहुत ज़्यादा केयर, बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट अपने पार्टनर से मिलने वाली है। और अगर आप किसी का वेट कर रहे थे या फिर आप किसी को कॉल करते रहते हो, उन्होंने ब्लॉक कर रखा था तो वो आपको अनब्लॉक कर देंगे। बशर्ते कुछ राशियों की पार्टनर आपको अनब्लॉक करेंगे, जैसे मेष राशि का कोई हो वो अनब्लॉक कर देगा, कोई आपके नाम राशि का हो कर्क का वो अनब्लॉक कर देगा, कोई अगर तुला राशि का हो वो अनब्लॉक कर देगा, धनु राशि का अनब्लॉक कर देगा, कुंभ राशि का अनब्लॉक कर देगा। तो कहा जाए इनका खोया प्यार भी इन राशियों का होगा तो वो रिटर्न आ जाएगा, ठीक है। बात कर लेता हूँ तीसरी राशि, जिस राशि को आप और हम बोलते हैं सिंह राशि। पांचवी राशि होती है अगर हम राशियों की संख्या में बात करें तो आपको भी आपका भैया प्यार मिलेगा, बहुत आपका पार्टनर आपको याद करेगा और हर चीज़ आपसे पूछ के ही करेगा। जो थर्ड पार्टी थी वो भी आप दोनों के रिश्ते से दूर हो जाएगी, तो आपको भी बहुत ज़्यादा खुशी मिलने वाली है। साथ ही अगर आप किसी से नो कॉन्टैक्ट में हैं और उसको आप बहुत ज़्यादा याद करते हैं, इन राशियों का कोई पार्टनर होगा तो ऐसी ईश्वर की कृपा होने वाली है आपके गोचर के अनुसार कि आपको वो व्यक्ति स्वतः ही अपने तरफ से कॉल कर लेगा। मिथुन राशि का कोई पार्टनर हो या वृश्चिक वृश्चिक राशि का हो या फिर कोई सिंह राशि का हो या कोई धनु राशि का हो या कोई मीन राशि का, इन राशियों के एक्स पार्टनर वापसी भी कर लेंगे। ओके, बात कर लेता हूँ आपकी चौथी राशि जिनको बहुत खुशी मिलने वाली है। अगर आप वृश्चिक राशि के पर्सन हैं तो आप भी बड़े खुश नसीब इंसान हैं लव लाइफ के मामले में, और मैरिड लाइफ में भी आपके लिए बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। साथ ही अगर आप किसी के साथ अफेयर में हैं, मतलब शादीशुदा हैं, आपका पार्टनर शादीशुदा है, वो रिश्ता भी आपका काफ़ी मजबूत नज़र आएगा। आप दोनों के आपसी संबंध बहुत मधुर होंगे, एक दूसरे को समय बहुत ज़्यादा दोगे आप लोग। गुड नाइट साथ में ही होगी, अलग नहीं होगी, है ना। गुड मॉर्निंग भी साथ में ही होगी, बिना उनके मैसेज के आप सोओगे नहीं, वो स्थिति होने वाली है। तो बहुत ज़्यादा आपका पार्टनर प्यार देगा और केयर भी करेगा आपकी, ठीक है। बात कर लेता हूँ पांचवी राशि, जिस राशि को आप और हम बोलते हैं मकर राशि, शनि ग्रह की राशि है। आपका भी देखो, आप ही की राशि में सूर्यदेव आ रहे हैं, बहुत अच्छा करवाएंगे आपके लिए, लव लाइफ में बहुत खुशी देने वाले हैं आपको।
मैरिड लाइफ में भी बहुत ज़्यादा खुशी देंगे क्योंकि इनकी सप्तम दृष्टि सप्तम भाव पे पड़ेगी। तो आपका जो लव पार्टनर है या फिर जिससे आपकी शादी हुई है फ्यूचर, मतलब आपके जो हस्बैंड हैं या वाइफ हो या फिर होने वाले थे जो फ्यूचर में, उनसे भी आपका रिश्ता काफ़ी मजबूत होगा। वो भी आपको बहुत ज़्यादा समय देंगे। देखो आज के समय में है ना, सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है पार्टनर के साइड से, है ना, टाइम नहीं मिलता, इस वजह से ज़्यादा दिक्कतें होती हैं। तो वो सब चीज़ें क्लियर करके चलेंगे और आपका रिश्ता बहुत अच्छा रहेगा अगर आप रिलेशनशिप में किसी के साथ। साथ ही अगर किसी से नो कॉन्टैक्ट में और वो वो व्यक्ति इन राशियों का होगा तो वो भी आपके लाइफ में वापसी कर लेगा। जैसे कोई चीट करने वाला व्यक्ति मेष का हो या फिर कर्क राशि का हो या फिर कोई तुला राशि का हो या कोई धनु राशि का या कुंभ राशि का, इन राशियों के Ex पार्टनर आपकी लाइफ में वापसी करेंगे। इतना अच्छा आपके लिए संयोग बन रहा है गोचर में, ठीक है। आज हमने आपको ये जो जानकारी दी है ये गोचर के अनुसार दी है। इन राशियों के अलावा जो और सात राशियां बची हैं उनके लिए कैसा इनका प्रभाव रहेगा वो अगर जानना हो तो आप एक बार रीडिंग करवा लेना, ठीक है। आपको बिल्कुल हकीकत बता दी जाएगी और लोगों की तरह मिसगाइड नहीं किया जाएगा। आप चाहें तो इंस्टाग्राम पे हमारे फीडबैक चेक कर लें, Astro Abhi Chaturvedi के नाम से। अगर आपने अभी तक हमें फॉलो ना किया हो तो वहाँ सर्च करके और आप मुझे ज़रूर फॉलो कर लें, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, कल पुनः मिलेंगे नई वीडियो के साथ। जय श्री कृष्णा।